Bus Itna Sa Khwaab Avani की कहानी है और उसकी जर्नी है, जहाँ पर वो अपने परिवार को संभालती तो है, पर परिवार के लिए घर के बाहर उसने कदम रखा है परिवार का सपना पूरा करने के लिए। बस उस सपने को वो किस तरह से पूरा करती है अपने घर की ज़िम्मेदारियाँ संभालते हुए भी। तो बहुत अच्छी कहानी है and it's a very relatable कहानी है, जहाँ पे मुझे लगता है कि हर घर में एक अवनी होती है और अवनी की कहानी है बस इतना सा ख्वाब। अवनी अपने परिवार से बहुत प्यार करती हैं और परिवार के लिए कुछ भी कर सकती हैं। हालाँकि उसमें एक हुनर है, पर उस हुनर को या कहिए कि अपने अस्तित्व को कहीं अपने परिवार की ज़िम्मेदारियों में उसने अलग ही रखा है, कुछ पीछे छूट गया है। लेकिन अब जब ज़रूरत पड़ रही है अपने परिवार का सपना पूरा करने के लिए, तब वो किस तरह से अब उस हुनर का इस्तेमाल करती हैं और उस सपने को साकार करती हैं, यही कहानी है अवनी की। कानपुर में पहली बार मैं जब गई और हमने शूट किया पहला शेड्यूल वहाँ पे, काफ़ी मिक्स्ड इमोशंस थे मेरे एक्चुअली, क्योंकि बहुत भीड़ है कानपुर में, लेकिन उस भीड़ में भी एक हमेशा से ही हर शख्स के चेहरे पर मैंने मुस्कुराहट देखी है। तो कहीं कोई जल्दी नहीं होती है, कहीं कोई खींचातानी नहीं होती है। बहुत अच्छा लगा कानपुर में शूट करके, ख़ास तौर पर खाने की बहुत सारी अच्छी-अच्छी चीज़ें मिलती हैं, जहाँ चाट है, बहुत फेमस जो यहाँ की है बदनाम कुल्फ़ी, बहुत खाया, बहुत मज़े किए and it was a beautiful experience shooting in Kanpur. Kanpur की कहानी है, अवनी की जो कहानी है वो तो कानपुर में शूट करने के बाद जब हम प्रमोशन के लिए यहाँ आए हैं, एक अच्छा लग रहा है काफ़ी मतलब जो सड़कें देखी हैं, अरे यहाँ पे हमने शूट किया और यहाँ पे हमने खाया, ये तो एयरपोर्ट से जब आए तो ये तो चल ही रहा था हालांकि, पर आज यहाँ आकर जो हमने रियल अवनियों को फेलिसिटेट किया, वो एक अच्छी फीलिंग रही, क्योंकि उन्होंने भी अपने एक्सपीरियंसेस शेयर किए और कैसे एक महिला अपने करियर के साथ अपना घर भी संभालती है और वो बखूबी संभालती है बिना किसी कंप्लेंट के और किसी thank you की उम्मीद ना करते हुए। ये बहुत ही प्रेरणादायी दिन रहा मेरे लिए तो, क्योंकि ऐसी अवनियों से मैं आज मिली और उन्हें फेलिसिटेट करने का जो मुझे मौका मिला, बहुत गर्व महसूस करती हूँ।
अ, योगेंद्र जी के साथ हालाँकि मैं पहली बार काम कर रही हूँ, पर अब तो काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग हो गई है, रोज़ शूट करते हैं तो। पर जब पहली बार मैंने उनको देखा मॉक शूट पे, तो बहुत ही सीरियस, उन्होंने मुझे हाय तक नहीं बोला था उस दिन। <laughs> तो मैंने बोला ये कैसा एक्टर है कि मेरे साथ सीन कर रहा है, हेलो भी नहीं बोल रहा है। तो क्योंकि वो बहुत फोकस थे उस वक्त, ऐसा उन्होंने मुझे कहा कि मुझे इर्द गिर्द कुछ देखना ही नहीं था, मुझे लाइनें बोलनी थी और अपना काम करना था, which is a very good. कहाँ गए योगेंद्र जी गए? तो अ, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा योगेंद्र जी के साथ काम करते हुए और लगते बहुत सीरियस हैं पर काफ़ी खुशमिजाज है वो। सारे दर्शकों से मैं यही कहना चाहूँगी कि जिस तरह से प्यार आपने मुझे बहुत सारे किरदारों में के लिए दिया, अवनी को भी उतना ही आप प्यार करेंगे। और जैसे कि प्रोमो से ही हमें पता चल रहा है कि इस किरदार की काफ़ी सराहना होने वाली है या होगी, हो रही है इस शो को। तो बहुत सालों के बाद Zee TV पर भी आ रही हूँ मैं, वही प्यार और वही सराहना आपसे मिले इसकी उम्मीद करती हूँ और गुजारिश करती हूँ कि बस इतना सा ख्वाब देखिए हर रोज़ Zee TV पर शाम सात बजे।